नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Rdewre में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे Abbott India limited company के बारे में। इस कंपनी में कोई बड़ी न्यूज़ आने की संभावना है क्योंकि इस कंपनी में अट्ठाईस तारीख के दिन, अट्ठाईस सितंबर के दिन बहुत ही ज़्यादा डिलीवरीज उठाई गई है। तो देखते हैं डिलीवरी का डाटा किस प्रकार है। तो देख सकते हैं एक माह का अपने पास डिलीवरी का डाटा है। तो अट्ठाईस सितंबर के दिन देख सकते हैं इक्यासी पॉइंट तिहत्तर परसेंट तक डिलीवरीज उठाई गई है। उसके पहले सत्ताईस तारीख के दिन पैंतीस परसेंट, बयालीस, पचास, इकतालीस, पैंतीस, पैंतीस, सैंतीस, इकतालीस, तीस, बाईस, पैंतीस, कोई सत्तर परसेंट के आसपास भी नहीं है और ना ही साठ साठ देख सकते हैं एक ही बार है। काफ़ी ज़्यादा डिलीवरीज उठाई गई है अट्ठाईस तारीख के दिन। ओवरऑल एक माह का चार्ट पैटर्न देखें तो उस हिसाब से काफ़ी ज़्यादा डिलीवरीज उठाई गई है। मतलब यह संभावना है कि इस कंपनी में कोई अच्छी खबर आ सकती है। तो एक कंपनी का चार्ट पैटर्न देखते हैं क्या लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी में इन्वेस्ट करना सही रहेगा या नहीं। तो एक दिन में देखें तो एक पॉइंट पंद्रह परसेंट तक नेगेटिव रिटर्न दिए हैं, जिसका अच्छा खासा फायदा उठाया गया है। काफ़ी ज़्यादा डिलीवरीज उठाई गई है। पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखें तो जीरो पॉइंट अठहत्तर परसेंट के नेगेटिव रिटर्न है। एक माह में नौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं। छः माह में अड़तीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। एक साल का डाटा देखें तो सत्ताईस परसेंट तक रिटर्न दिया अपने शेयर होल्डर को। पाँच साल में तीन सौ इकतालीस परसेंट और मैक्सिमम का डाटा देखें तो चार हज़ार अड़तीस परसेंट तक अपने शेयर होल्डर को आप अच्छे खासे रिटर्न दिए हैं। चार्ट पैटर्न भी देख सकते हैं का अप ट्रेंड वाला है, काफ़ी अच्छा चार्ट पैटर्न है। कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं चौवालीस हज़ार छः सौ अट्ठावन करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी तिरसठ पॉइंट दो का है। बुक वैल्यू एक हज़ार दो सौ पच्चीस, डिविडेंड यील्ड जीरो पॉइंट सत्तावन percent, return on capital employed पैंतीस पॉइंट दो परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी सत्ताईस पॉइंट चार परसेंट है। फेस वैल्यू दस की है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देख सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो छः है। सेल्स ग्रोथ एवरेज पाँच साल का दस पॉइंट पाँच परसेंट है। प्रॉफिट ग्रोथ एवरेज पाँच साल का देख सकते हैं बाईस परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी पाँच साल का एवरेज पच्चीस पॉइंट छः परसेंट है और ई पी एस देख सकते हैं तीन सौ बत्तीस के हैं। कंपनी की बैलेंस शीट देखते हैं और बैलेंस शीट में अपन देखेंगे रिजर्व एंड सरप्लस, कंपनी के पास कितना रिजर्व है। तो दो हज़ार सत्रह में देखें, मार्च दो हज़ार सत्रह से तो एक हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ का रिजर्व था। फिर एक हज़ार छः सौ इकहत्तर करोड़ दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार उन्नीस में देखें तो एक हज़ार नौ सौ सत्तासी करोड़, दो हज़ार बीस में दो हज़ार चार सौ दस करोड़ और मार्च दो हज़ार इक्कीस में देख सकते हैं दो हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़ का कंपनी के पास अच्छा खासा रिजर्व है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग देखें तो जीरो है, मतलब कंपनी डेट फ्री बोल सकते हैं। शॉर्ट टर्म में भी देख सकते हैं, शॉर्ट टर्म में किसी प्रकार का कर्जा नहीं है, कंपनी डेट फ्री कंपनी है। करंट इन्वेस्टमेंट कंपनी ने कुछ किया है क्या? तो नहीं, करंट इन्वेस्टमेंट किसी प्रकार का कंपनी का नहीं है। कैश देखें तो कंपनी के पास दो हज़ार चार सौ नौ करोड़ का अच्छा खासा कैश भी है। कंपनी की बैलेंस शीट बोले तो फाइव स्टार बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में किसी प्रकार की खामी नहीं है। कंपनी का रेवेन्यू देखें तो दो हज़ार सत्रह में देख सकते हैं दो हज़ार नौ सौ दो करोड़ का था, दो हज़ार अठारह में तीन हज़ार दो सौ अंठानवे, दो हज़ार उन्नीस में तीन हज़ार छः सौ अठहत्तर, दो हज़ार बीस में चार हज़ार तिरानवे, दो हज़ार इक्कीस में देख सकते हैं चार हज़ार तीन सौ दस करोड़ का रेवेन्यू। रेवेन्यू देख सकते हैं दो हज़ार सत्रह से कंटिन्यूली ईयर ऑन ईयर बढ़ रहा है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। नेट प्रॉफिट देखते हैं तो नेट प्रॉफिट भी उसी प्रकार है। दो हज़ार सत्रह में दो सौ चौहत्तर करोड़ का प्रॉफिट था, दो हज़ार अठारह में चार सौ एक, दो हज़ार उन्नीस में चार सौ पचास, दो हज़ार बीस में पाँच सौ बानवे, दो हज़ार इक्कीस में छः सौ नब्बे करोड़ का प्रॉफिट है। ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है दो हज़ार सत्रह से अगर डाटा देखें तो। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न किस प्रकार है तो प्रमोटर्स के पास देख सकते हैं पिचहत्तर पॉइंट के आसपास, मतलब चौहत्तर पॉइंट निन्यानवे परसेंट उन्होंने शेयर्स होल्ड किए हैं। सेबी का रूल होता है पिचहत्तर अपॉन पच्चीस का, वो उन्होंने कंप्लाई अच्छा खासा किया है, उनको अच्छा खासा अपने कंपनी के ऊपर भरोसा है। पिचहत्तर परसेंट उन्होंने शेयर्स अपने कंपनी के होल्ड किए हैं। फॉरेन इन्वेस्टर के पास देखें तो जीरो पॉइंट पच्चीस परसेंट शेयर्स उनके पास उन्होंने होल्ड किए, उन्होंने अपनी हिस्सेदारी थोड़ी कम की है। डी I S की बात करें तो डी I S ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, छः पॉइंट तिहत्तर परसेंट उनके पास शेयर्स है इस कंपनी के, उन्होंने होल्ड किए हैं। पब्लिक के पास देखें तो अठारह पॉइंट जीरो तीन परसेंट उन्होंने भी इस कंपनी के शेयर्स होल्ड किए हैं। ओवरऑल कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी अच्छा है, प्रमोटर्स को अपनी कंपनी के ऊपर अच्छा खासा भरोसा है। ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस देखें तो परफॉर्मेंस में किसी प्रकार की खराबी नहीं है। कंपनी का ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, ईयर ऑन ईयर कंपनी अच्छी खासी ग्रोथ कर रही है। जो कंपनी अच्छी होती है वह सस्ती कभी नहीं होती है। तो देख सकते हैं वह बीस हज़ार नौ सौ चालीस के आसपास इसका शेयर अभी चल रहा है मार्केट में। तो यह दस शेयर्स किसी कंपनी, खराब कंपनी से लेने से अच्छा है कि एक कंपनी का, अच्छी कंपनी का एक ही शेयर्स खरीदें, ताकि उसमें अच्छा खासा आप अपना इनकम जनरेट कर पाए, उसमें अच्छे खासे आपको रिटर्न मिले। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.